नतिया नतिया पटना बा, देवरा ढोढ़ी चटना बा, देवरा ढोढ़ी चटना बा।
दीदिया बसल पटना बा, जीजा ढोरी चटना बा, जीजा ढोरी चटना बा।
आज बात करते हैं bhojpuri के उन्हीं दर्दनाक गानों के बारे में जिन्होंने रिश्तों को बर्बाद करने का कोई भी मौका नहीं गवाया। सालों ने गाना गा गा कर जीजा साली देवर भाभी करके रिश्तों में शक पैदा कर दिया है। हम बोले थे ना bhojpuri के राइटर लोग गांजा मार के गाना लिखता है, किसी को भरोसा नहीं हुआ। अब ढोरी चाट रहा तो सबका पिछवाड़ा फट रहा है। हमको तो कभी कभी लगता है ना कि बॉलीवुड से ज्यादा अफीम bhojpuri वाला मार के बैठा हुआ है।
नतिया नतिया पटना बा, देवरा ढोढ़ी चटना बा, देवरा ढोढ़ी चटना बा।
दीदिया बसल पटना बा, जीजा ढोरी चटना बा, जीजा ढोरी चटना बा।
तो स्वागत है आपका हमारे वीडियो में। जीजा साली और देवर भाभी ना bhojpuri राइटरों का ऑक्सीजन का काम करता है। जिसको भी ऑक्सीजन का जरूरत है ना, इक्कीस बार जीजा साली जीजा साली जीजा साली करेगा, ग्यारह बार देवर भाभी देवर भाभी देवर भाभी करेगा, तो शुद्ध प्योर ऑक्सीजन मिलेगा। अगर ढोरी या नाभि बोल दिया ना तो जिंदगी में कभी तुम्हारा ऑक्सीजन का कमी नहीं होगा। साला हजारों कोरोना आके चल जाएगा तब भी तुमको ऑक्सीजन का कमी नहीं होगा। इतना ढोरी में ताकत है bhojpuri भौजी के साली के। bhojpuri में एगो नया गाना है devra ढोरी चटना बा। इस गाना के गायक chandanchancal को इतना पत्रकारों ने बेइज्जत किया, इतना टॉर्चर किया, इतना टॉर्चर किया ना कि पूछो नहीं। पत्रकारों ने ऐसा हवा बनाया कि लगता है कि bhojpuri में पहली बार ढोरी के साथ कुछ हुआ है, इसके पहले ढोरी के साथ कुछ होबे नहीं किया है। इन्हीं ज्ञानी और जागरूक पत्रकारों से पूछना चाहते हैं, इससे पहले ढोरी में पानी नहीं रुका है, इससे पहले कुर्ती में कूलर नहीं लगा है, इससे पहले लहंगा लसलस नहीं किया है, इससे पहले ढोरी में गन्ना का रस नहीं गया है, इससे पहले ढोरी नहीं छिलाया है। chandanchancal ने एक अश्लील गाना क्या गा दिया अपने कैरियर को ऊपर करने के लिए, अपने डूबते कैरियर को बचाने के लिए। सालों के पेट में दर्द उठने लगा। हमारे bhojpuri के जो स्टार है, जो सुपर स्टार है, वो ढोरी में पानी भरते रहते हैं तो किसी को कोई दिक्कत नहीं है। चोली में कबूतर फड़फड़ा रहा है कोई दिक्कत नहीं, चोली विसर्जन कर रहे हैं कोई दिक्कत नहीं, ढोरी में गन्ना के रस बढ़ रहे तो कोई दिक्कत नहीं। दूसरा कोई तनकी से ढोरी का चाट ले, भूकंप और सुनामी दोनों साथे आ जा रहा है। बिहार के जो लोकल पत्रकार है ना, छोटकन छोटकन गायक को chandanchancal जैसे गायक के माई बाबू भाई के मुंह में माइक घुसेड़ के प्रश्न पूछता है। अगर तुम्हारे पिछवाड़ा में दम है ना तो pavan singh, khesari lal यादव, promod primy के माई बाबू और भाई से जाके पूछो कि आपका बेटा अश्लील गाना क्यों गाता है। जानते हो पत्रकार भाई, वही माइकवा छीन के तुम्हारे पिछवाड़ा में डाल के Mic check one two three, mic check one two three, mic check one two three कर देगा। ना प्रश्न पूछने लायक बचोगे, ना उत्तर देने लायक बचोगे, ना किसी को दिखा सकोगे, ना किसी को बता सकोगे। यही तो हमारे बिहार का दुर्भाग्य है। तुम हगो तो सोना, दूसरा कोई हगे तो माटी, तुम गाओ तो गाना, दूसरा गाए तो अश्लील गाना, तुम चाटो तो आइसक्रीम है, दूसरा कोई चाटे तो ढोरी। जानते हैं devra के ढोरी चाटल खत्म नहीं हुआ था कि जीजा भी ढोरी चाटे लगे।
दीदिया बसल पटना बा, जीजा ढोरी चटना बा, जीजा ढोरी चटना बा।
जानते हैं समुद्र मंथन से जो अमृत निकला था उसका दो बूंद बिहार के भौजी और साली के ढोरी में गिर गया है। तबे से जीजा और देवर लगल रहते ढोरी चाट के अमर होने में। भगवानों जी सोचते हो कि ढोरी बना के हम गलती कर दिए। मान लो ढोरी के जगह पिछवाड़ा होता तो कितना मजा आता। साली और भौजी सुबह सुबह देवर और जीजा के खोजले चलती। अब समझ लो काहे खातिर devra ढोरी चटना बा। हाँ, ढोरी चटना पे ना बिहार में सब ज्ञान दे रहा है। ऐसा नहीं होना चाहिए, ऐसा नहीं गाना चाहिए, बिहार की छवि खराब हो रही है। काजल राघवानी, आपने तो सिर्फ भक्ति गीत गाए हैं, आपने तो अश्लील कभी किया ही नहीं है, अश्लील गाने कभी गाए ही नहीं है, काम ही नहीं किया है। तो जवानी केकर छलक रहा था pavan singh के साथ है, तब मेहरी के सुख काहे पवन भैया से मांग रही थी? खेसारी के साथ तकिया साइड में काहे हो रहा था? और गोदी के मजा पलंग पे केकरा नहीं मिल रहा था? ये सब अश्लील नहीं है, मतलब अच्छा गाना परिवार के साथ देखने लायक, नाच के रख दिया पूरे बिहार को। अब ज्ञान पेल रहा है। khesari lal यादव कितना बटम कितनन के ढोरी में तोड़े हैं, कोई हिसाब है? पवन भैया कितना के ढोरी पसीना से भरे हैं, कोई हिसाब है? और khesari lal यादव कितना के ढोरी फुलहा कटोरा बना दिए हैं, हिसाब है? pavan singh कितना के ढोरी में बियर भरे हैं, हिसाब है? एक छोट गायक ढोरी चाट लिया, कनगोजर के एगो टांग फिर टूटिए गया, तो पत्रकार के इतना मिर्चा काहे लग रहा है? khesari lal pavan singh और promod primy के समय कहाँ चल जाता है पत्रकारिता आपके, कहाँ घुस जाता है? वही ढोरिया में काहे गन्ना के रस जा रहा था? बियर भरते हैं pavan singh, फुलहा कटोरा बनाते हैं khesari lal, और चोली विसर्जन करते हैं promod primy. काहे नहीं पत्रकार जाते हैं पूछने? उसके बाप के मुंह में डालो माइक, पूछो तुम्हारा बेटा अश्लील गाना गाता है, क्यों गाता है? देवर भाभी से ज्यादा ना जीजा साली के रिश्ता को बर्बाद किया है bhojpuri गायक। आने वाले समय में बिहार का ई हाल होगा कि तीन चार गो बहन वाला का शादी नहीं होगा, सब कुमारे बैठेगी और सबके छोटकी का तो कहियो नहीं होगा। एगो गाना है साली आधी घरवाली होती है, इस गानवा को सुन के ना बिहार के जीजा लोग सीरियस ले लिया, साली के पूरा अपने ही समझता है। यही गाना के चलते कितना बिहार का रिश्ता बर्बाद हुआ है पता है? इस गाना को गाने वाले के पिछवाड़े में बिना छिला हुआ बांस कर देना चाहिए, साला पूरा रिश्ता बर्बाद कर दिया, शक के दायरे में सबको डाल दिया। बिहार के बहुत सारे जीजा साली वैसे ही हैं, दोनों में से कोई कम नहीं है। जहाँ जीजा साली को आधी घरवाली समझता है ना, वही साली लोग जीजा को आधा पति समझती है। बिहार में बहुत सारे जीजा साली की जिंदगी से खेल रहा है। मेरा बात लिख के रख लो, आने वाले समय में ना साली का शादी होना मुश्किल हो जाएगा। बिहार के गायक आज जीजा मिल के ना होने ही नहीं देगा। लास्ट में बस इतना कहेंगे ना, हर रिश्ते की एक सीमा होती है, उस सीमे को बनाए रखिए ईमानदारी के साथ। अगर इस वीडियो में आपको कुछ भी अच्छा लगा प्लीज लाइक शेयर सब्सक्राइब। जय हिंद।